ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएँ।
बांदा के आंकड़े बताते हैं, अखबारों की खबरें बताती हैं कि पिछले डेढ़ सालों में बांदा में अकेले एक प्रवासी मजदूरों ने आत्महत्या किया है। तो सरकार ने यहाँ की जो प्राकृतिक संपदा है उसका दोहन करके अपना खजाना तो भरा है, पर यहाँ की जो गरीबी है, भुखमरी है, पलायन है, उस पर एक भी ध्यान नहीं दिया है। यहाँ जब से कृषि घाटे का सौदा बन करके रह गया, महँगाई बढ़ी, लोगों को खाद नहीं मिलने लगी, बीज नहीं मिलने लगी, तो लोगों ने खेती करना बंद कर दिया।
CCA और गोरखपुर न्यूज़ लाइन की चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। अभी हम बांदा ज़िले में हैं, बुंदेलखंड की बांदा ज़िले में हैं और हमारे साथ राजा भैया हैं। राजा भैया जो कि बहुत सालों से यहाँ पर एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं और विद्याधाम समिति के सेक्रेटरी भी हैं। राजा जी, बहुत बहुत स्वागत आपका।
शुक्रिया।
राजा जी, पाँच साल हो गए हैं इस सरकार को अभी, खासकर कि अगर हम यहाँ की बात करें, पूरे बुंदेलखंड की बात करें और बांदा ज़िले की अलग से बात करें अगर हम, तो यहाँ के ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्सेस भी बहुत ख़राब हैं। मेरे ख्याल से यूपी में सबसे ख़राब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्सेस में से एक है यहाँ पर। तो इस सरकार के पिछले पाँच साल में बुंदेलखंड और बांदा ज़िले के संदर्भ में आपका काम कैसा रहा है, आप उसका विश्लेषण कैसे करते हैं?
देखिए, निश्चित रूप से बुंदेलखंड देश का वो इलाका है जो आज भी मानव विकास सूचकांकों में सबसे पीछे है। यद्यपि बुंदेलखंड में जिस तरह से प्राकृतिक संसाधन हैं, यहाँ नदियाँ हैं, पहाड़ हैं, जंगल हैं, लेकिन उनकी बड़ी उपेक्षा हुई है, उनका दोहन हुआ है, माइनिंग बड़े पैमाने पर हुई है। तो सरकार ने यहाँ की जो प्राकृतिक संपदा है उसका दोहन करके अपना खजाना तो भरा है, पर यहाँ की जो गरीबी है, भुखमरी है, पलायन है, उस पर एक भी ध्यान नहीं दिया है। और इसी कारण से आज पलायन इस कदर से बढ़ा हुआ है कि गांव के गांव खाली पड़े हैं, गांव के गांव कर्ज में डूबे हुए हैं, कर्ज से डूबा किसान आत्महत्या कर रहा है, पलायन करने वाला मजदूर जब उसको काम नहीं मिलता है तो वो आत्महत्या कर रहा है और स्थितियां लगातार लगातार बिगड़ती चली जा रही हैं।
आप कह रहे हैं कि यहाँ पर स्थितियाँ लगातार बिगड़ती जा रही हैं और मानव विकास सूची को भी देखें तो उसमें आप कह रहे हैं बुंदेलखंड, क्या पिछले पाँच सालों में आपको लगता है कि उसमें चीज़ें और बिगड़ी हैं? क्योंकि हम भी यहाँ कई गाँव में घूमे थे और देखा कि कई घरों में ताले लगे हुए हैं, अभी भी वहाँ पर मतलब पलायन लगातार हो रहा है। गांव वाले बता रहे हैं कि कई बार आधे आधे गांव खाली होते हैं क्योंकि वहाँ पर लोग रोज़गार के लिए बाहर जाते हैं। तो उसका असर आप कैसे देख रहे हैं?
आप उससे कल्पना कर सकते हैं, अमूमन एक गांव की पॉपुलेशन तीन हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार छः हज़ार तक की पॉपुलेशन होती है। जिन गांव में हम काम करते हैं, तमाम ऐसे गांव हमने देखे हैं जहां तीन हज़ार पैंतीस सौ की पॉपुलेशन है। उस पैंतीस सौ की पॉपुलेशन में लगभग पाँच सौ छः सौ लोग बाहर हैं। वो सब युवा युवतियां और तमाम ऐसे परिवार हैं जिन्होंने घर में ताला डाल दिया है और पलायन कर गए हैं। और ये सारे परिवार पलायन इसलिए करते हैं कि उनको गांव में काम नहीं मिलता है। और जब से लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन के बाद में कंपनियां बंद हो गईं, जहां काम आ, करते थे ये परिवार मजदूर, उनको वहां से निकाल दिया गया। वो वापस गांव आए, गांव में काम नहीं मिला, किसी भी सरकारी योजना का लाभ नहीं मिला उनको, और इस कारण से तमाम सारे प्रवासी मजदूरों ने आत्महत्या किया। बांदा के आंकड़े बताते हैं, अखबारों की खबरें बताती हैं कि पिछले डेढ़ सालों में बांदा में अकेले एक सौ चौंसठ प्रवासी मजदूरों ने आत्महत्या किया है।
आप कह रहे हैं एक प्रवासी मजदूरों ने बांदा वापस आके लॉकडाउन में आत्महत्या करी है।
जी।
आप मिले होंगे ऐसे परिवारों से, थोड़ा सा बताइए क्या आपको?
देखिए, बहुत संवेदनशील मामला है। जब इसको हम एक मंच में कह रहे हैं तो बिना तथ्य के नहीं कह सकते हैं।
जी जी।
और उस तथ्य को जानने के लिए आ, मैं खुद उन परिवारों के में गया हूँ, उनसे बातचीत किया है। आ, जिन परिवारों में आ, मौतें हुई हैं, आ, जिन परिवार के युवाओं ने आत्महत्या किया है, उन परिवारों से मुलाकात की है। हमें कैसे पता चला? ये आवा अखबारों में जो खबरें आती थीं, जब कोई व्यक्ति आत्महत्या करता था, पुलिस जाती थी, उसका पोस्टमार्टम होता था, पोस्टमार्टम के बाद में वो मामला अखबारों में आता था और अखबारों से हमें पता चलता था, और उस अखबारों में जो खबरें मिलती थीं उसके माध्यम से हम उन परिवारों तक पहुंच करके और उन सारी चीज़ों का आ, पूरा जानकारी लेते थे।
तो अभी जो आप कह रहे हैं, जब आप इन परिवारों से मिले हैं तो क्या किस तरह की चीज़ें सुन बताई उन लोगों ने, क्यों आत्महत्या करने पर लोग मजबूर मजबूर हुए थे?
आत्महत्या देखिए, कोई ऐसे आत्महत्या नहीं करता है। जब व्यक्ति के पास में किसी भी प्रकार का कोई विकल्प नहीं रहता, तब वो अंतिम विकल्प आत्महत्या का विकल्प चुनता है। तो समस्या यही है, जब गांव में अगर आप देखें तो यहाँ का प्रत्येक परिवार कर्जदार हो गया है। गांव के गांव कर्ज में डूबे हुए हैं और वो कर्ज पचास हज़ार से लेकर के दस लाख तक का कर्ज पहुंच गया है। जिनके पास ज़मीनें हैं उन्होंने बैंकों से कर्ज ले रखा है, जिनके पास ज़मीनें नहीं हैं उन्होंने साहूकारों से कर्ज ले रखा है। और उन्हीं परिवारों के जो युवा हैं, जो पढ़े लिखे लड़के हैं, गैर पढ़े लिखे लड़के हैं, वो सब बाहर जाकर के कंपनियों में काम करते थे। वहाँ से जो पैसा देते थे उस पैसे से वो बैंक और साहूकारों के कर्ज की ब्याज भरते थे। उसी से परिवार के जो सदस्य घर में रहते थे, बूढ़े माता बहनें, बच्चे, उनका भरण पोषण होता था, चूल्हा जलता था। लेकिन जब से ऐसी स्थितियाँ हुई कि कंपनियों से भी उनको हटा दिया गया, वो वापस गांव आए, गांव में कुछ काम नहीं मिला, कर्ज भी नहीं मिल पा रहा था। तो जब व्यक्ति अपने सामने अपने बच्चे को भूखा सोता देखता है, अपनी पत्नी को भूखा सोता देखता है, तो मुझे लगता है वो विचलित हो जाता है। और इस तरह के दृश्य ने तमाम सारे युवाओं को विचलित किया कि हम, हमारी ये नौजवानी किसी काम की नहीं है, इस नौजवानी में हम अपने पत्नी को नहीं खिला पाते हैं, बच्चों को नहीं खिला पाते हैं। तो ऐसे दृश्य ने उनको विचलित किया और ऐसे दृश्य के कारण तमाम सारे युवाओं ने आत्महत्या का रास्ता चुना।
आप उम्मीद क्या कर रहे हैं आगे के लिए ख़ास करके, क्योंकि यहाँ पर जो आप स्थितियाँ बता रहे हैं वो बहुत ही दयनीय हैं। और ये बताइए जो यहाँ पर ख़ास करके क्योंकि स्थानीय जो यहाँ पर व्यापारी हैं, जो छोटे व्यापारी हैं, जो छोटी दुकानें चलाते हैं, उनकी क्या स्थिति हो गई है? मतलब एक तरफ तो ठीक है जो मज़दूर जिनकी आप बात कर रहे हैं, जो पलायन करते हैं, आप कह रहे हैं किसान भी बहुत बड़े कर्जे में है, लेकिन ये जो है जो बिल्कुल यहाँ दुकान चलाते हैं, छोटी दुकान चलाते हैं, जिनकी दुकानें बंद रहीं लॉकडाउन के दौरान, या छोटा मोटा व्यापार जो करते हैं, उनकी क्या स्थितियाँ हैं?
देखिए, जो छोटे मोटे व्यापारी हैं जिनकी अपनी छोटी दुकानें चलती थीं, एक तो जीएसटी ने उनकी रीढ़ को तोड़ा और दूसरा फिर कोरोना से भी वो बहुत प्रभावित हुए, तो तमाम सारी दुकानें बंद हो गईं और उन लोगों की स्थितियां भी बहुत ख़राब हुई हैं। वो लोग भी कर्ज में डूबे हैं, वो लोग भी परेशान हैं। और ऐसा नहीं है कि प्रवासी मजदूरों ने ही आत्महत्या किया है, आ, कुछ ऐसे भी केसेज आए हैं कि जो छोटे व्यापारी हैं आ, उन लोगों ने भी आत्महत्या किया है और तमाम सारे लोग पलायन के लिए मजबूर हुए हैं और तमाम सारे लोग काफ़ी परेशान स्थिति में हैं। लोगों के पास में पैसे नहीं हैं, चूल्हे नहीं जल पा रहे हैं, तो काफ़ी परेशानी हालात में लोग जीवन बसर कर रहे हैं।
चावल की मिलें यहाँ बहुत चलती थी एक समय पर, और मतलब उसके बारे में तो काफ़ी मशहूर भी था बुंदेलखंड की चावल की मिलें, उसका क्या हुआ और बांदा में कितनी थी?
देखिए, जहां हम बैठे हैं ये अतर्रा जगह है और ये अतर्रा धान का कटोरा कहा जाने वाला ये क्षेत्र है, जहां सबसे ज़्यादा धान पैदा होता है यहाँ, और यहाँ सबसे ज़्यादा चावल मिलें थीं। लेकिन बस वही यहाँ जब से कृषि घाटे का सौदा बन करके रह गया, महंगाई बढ़ी, लोगों को खाद नहीं मिलने लगी, बीज नहीं मिलने लगी, तो लोगों ने खेती करना बंद कर दिया। और जब खेती बंद हो गई तो फिर जो है धान की मिलें भी ख़त्म हो गईं। और अतर्रा में जहां 30-40 धान की मिलें हुआ करती थीं, वो केवल 4-5 मिलों में सिमट करके रह गई हैं और खेती पूरी तरह से समाप्त होती चली जा रही है। और जो किसान हैं वो अपनी उस ज़मीन को औने पौने दाम पर बेच रहे हैं और वो बाहर जा रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं और स्थायी माइग्रेशन हो रहा है। यहाँ से जा कर के कोई दिल्ली में बस रहा है, कोई सूरत में बस रहा है, कोई गुजरात में बस रहा है।
आगे की आप क्या उम्मीद कर रहे हैं? क्योंकि जिस तरह की स्थितियाँ आप बता रहे हैं यहाँ पर, और हम भी कई गांव घूमे हैं यहाँ पर और स्थितियाँ लगभग वही हमको भी देखने को मिला है, तो आप क्या उम्मीद कर रहे हैं यहाँ पर किस तरह की नीतियाँ सरकार ला पाए, आने वाली जो भी सरकार हो, लेकिन किस तरह की एक सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते आप क्या उम्मीद करते हैं किस तरह की नीतियाँ यहाँ लाए छोटे व्यापारियों के लिए, मजदूरों के लिए खास करके, ताकि इस स्तर पर पलायन भी ना हो?
देखिए, इच्छा शक्ति की बात है। होता यह है कि जब चुनाव आते हैं तो चुनाव में सभी नेता अपनी अपनी बातें कहते हैं, तमाम प्रकार के प्रलोभन देते हैं और उम्मीदों में लोग वोट दे देते हैं और जीतने के बाद में फिर उनका यहाँ से कोई कमिटमेंट नहीं रह जाता है, वो सब अपने अपने काम में व्यस्त हो जाते हैं। तो अगर ऐसी स्थितियाँ रहीं तो मुझे नहीं लगता कि बहुत सुधार की संभावनाएं हैं, पर यहाँ तत्काल काम की ज़रूरत है। जैसे काम के लिए मनरेगा एक अवसर के रूप में है, उसका बेहतर इम्प्लीमेंटेशन हो मनरेगा का। उस
यहाँ अभी फ़िलहाल क्या इम्प्लीमेंटेशन है मनरेगा का?
मनरेगा में लोगों को काम ही नहीं मिलता है। जिन मजदूरों ने
मतलब अगर जो सौ दिन मिलना चाहिए कानून के हिसाब से तो यहाँ कितने दिन मिल रहा होगा?
तो मुश्किल से 20 दिन 25 दिन एवरेज यहाँ का पूरे ज़िले का अगर काम का औसत निकाला जाए तो 20-25 दिन से ज़्यादा काम नहीं मिलता है। और वो जो काम होता भी है तो मजदूरों को काम नहीं मिलता है। वो काम जेसीबी मशीन से करा करके, जो काम मजदूरों को करना चाहिए वो जो बड़े-बड़े ठेकेदार हैं पंचायत में जेसीबी मशीन से काम करा करके और प्रधान अपने परिवार और अपने पड़ोसियों और अपने चाहने वालों के नाम से जॉब कार्ड बनवा करके उनके खाते में पैसा ट्रांसफ़र कर देता है और जेसीबी से जो काम हुआ है, मशीनों से जो काम हुआ है, उसी काम को दिखा करके पैसा निकाल लेता है। तो काम मिलता ही नहीं है और अगर थोड़ा बहुत काम मिला तो उसका पेमेंट नहीं होता है, छः छः महीने तक पेमेंट नहीं होता। जिनका रोज़ का खाना, रोज़ कमाना ज़िंदगी है, दिन भर वो काम करेगा और उसको टाइम से मजदूरी नहीं मिलेगी तो वो फिर कैसे ज़िंदा रह पाएगा? तो उनका टाइम से पेमेंट नहीं होता है। और तीसरी बात एक ये है कि मनरेगा में परिवार को इकाई माना गया है। एक परिवार में अगर पाँच लोग काम करने वाले हैं तो पाँच लोग अगर काम करने जा रहे हैं तो उनके तत्काल सौ दिन पूरे हो जाएंगे, दस दिन में सौ दिन पूरे हो जाएंगे और फिर वो बाकी दिन खाली रहेंगे। तो जो भी काम करने वाले व्यक्ति हैं उनको सबको काम दिया जाए, सबके जॉब कार्ड बनाए जाएं, तो मनरेगा की जो छोटी-छोटी खामियां हैं उनको दूर करके और उसका बेहतर इम्प्लीमेंटेशन किया जाए। उससे जो मजदूरी करने वाले परिवार हैं वो उनको वो किया जा सकता है, रोज़गार दिया जा सकता है, शेप किया जा सकता है। और दूसरा जो किसान हैं, किसानों के रूप उसमें व्यापक रूप से स्थायी खेती के प्रयास की ज़रूरत है। बुंदेलखंड की जो भौगोलिक स्थिति है, यहाँ की ज़मीनें उबड़ खाबड़ हैं, सिंचाई का कोई साधन नहीं है, कृषि वर्षा आधारित है और यहाँ चारों तरफ से नदियाँ घिरी हुई हैं। तो जब वर्षा का पानी होता है वो सब नदी नालों से नदियों में चला जाता है, टीलों से बह करके नालों से, और वो जो खेत की उर्वरक मिट्टी है उसको भी बहा करके ले जाता है। तो ऐसी स्थितियों में लैंड बंडिंग का, लैंड लेबलिंग का काम करा करके और जो बेकार पड़ी ज़मीनें हैं उसको कृषि योग्य बनाया जाए और जो लोग खेती किसानी से जुड़े हुए हैं उनको मजबूत करने की ज़रूरत है। और ये सब काम बड़े पैमाने पर। दूसरा, पानी के लिए प्रबंध करने की ज़रूरत है। जो परंपरागत जल स्रोत हैं जैसे तालाब हैं उनको जो है ठीक किया जा सकता है। ज़मीनों को समतल करके लैंड बंडिंग का काम कराया जा सकता है, उससे कृषि कार्य को मजबूत किया जा सकता है। और मुझे लगता है कि अगर यहाँ बुंदेलखंड में कुछ काम की ज़रूरत है तो मजदूरों के लिए, किसानों के लिए स्पेसिफिक योजनाएं तैयार करके और यहाँ बड़े पैमाने पर काम को किया जा सकता है, तभी बुंदेलखंड को बदहाली से बचाया जा सकता है।
उम्मीद यही की जा सकती है कि इस बार बदहाली से बुंदेलखंड को बचाया जाए, जैसे राजा भैया ने कहा, और वायदे जुमले ना रह जाएं। CCA और गोरखपुर न्यूज़ लाइन के साथ आप लोग जुड़े रहें, चुनावी खबरें आप तक आती रहेंगी।